Good morning all of students, yesterday we had understand and do exercise 5.2 Question number 1, divide and find the quietant D2L in math Today in math we will understand and do exercise 5.2 Question number 2, divide and find the quietant जैसे हमने कल divide किया था question number 1 में ऐसे हम आज divide करेंगे Question number 2 का ए दिया है 4 by 728 4 से हमें divide करना है 728 को So, first हम divide करेंगे 4 by 7 4 से 7 को divide करेंगे So, 4 के table में हम 7 को divide करने के लिए कैसे number देखेंगे जो 7 से smallest हो 7 से छोटा हो 4 का table रीड करकेते हैं 4 बंजा 4, 4 to the 8 4 to the 8 और 8 क्या है 7 से greater है 7 से greater हो गया 8 4 का table हम कितनी बार read करेंगे 1 बार 4 बंजा 4 So, 4 से 7 को हम 1 बार divide करेंगे 4 बंजा 4 So, 1 हम quite and के लिए लिखेंगे and 4 नीचे लिखेंगे अब हम माइनस करेंगे 7 में से 4 को So, 7 में से 4 माइनस करेंगे तो कितना आएगा? 3 नीचे हम remaining लिखेंगे 3 अब next digit 2 को हम down लेंगे Begin down So, being down 2 digits अब हम 4 से किसे divide करेंगे? 32 को So, 4 से 32 को divide करेंगे 4 का table read करते है और देखते है 4 से 32 कितनी बार divide होगा? किस नमबर पर होता है? 4 बन जा 4 4 2 जा 8 4 3 जा 12 4 4 जा 16 4 5 जा 20 4 6 जा 24 4 7 जा 28 4 8 जा 32 So, 4 से 32 किस नमबर पर divide होता है? 8 पर 4 8 जा 32 So, 8 quiet and 32 नीचे विखेंगे Minus करेंगे अब 2 में से 2 minus करेंगे? 0 3 में से 3 minus करेंगे? 0 अब हम next digit 8 को being down लेंगे अब हम 4 से 8 को divide करते हैं So, 4 जा 4 4 2 जा 8 So, 4 से 8 किस पर divide होता है? 2 पर So, quiet and 2 and 4 2 जा 8 8 में से 8 minus करेंगे? 0 So, 4 by 728 में So, 4 by 728 में quiet and होगा हमारा 182 and reminder 0 ऐसी question number 2 का B करेंगे? 7 by 714 7 से 714 को divide करना है So, first divide हम करेंगे 7 से 7 को So, 7 का table में देखते है 7 किस number पर आता है? 7 बंजा 7 So, 7 से 7 divide होता है 1 पर So, 7 बंजा 7 minus करेंगे 7 में से 7 minus करेंगे 0 अब next digit 1 को bring sorry, bring down लेंगे So, 1 digit को आपने ने चलिया 7 से हम 1 को divide कर सकते हैं नहीं योकि 1 छोटा है 7 से 7 बड़ा है 1 से So, हम 7 से 1 को divide नहीं कर सकते So, हमें यहाँ पर 7 से बड़े number चाहिए divide करने के लिए So, देखो हम क्या करेंगे अब हम यहाँ पर एक 0 लगाएंगे और next digit 4 को भी हम down लेंगे अब कितना हो गया है 14 अब हम 7 से 14 को divide करेंगे So, देखते हैं 7 से 14 divide होता है क्या 7 मंज़ 7 7 टू जा 14 So, 7 से 14 divide होता है 2 बार So, क्याइट 2 और 7 टू जा 14 अब मैनस करेंगे 4 में से 4 मैनस करेंगे 0 1 मैनस 1 0 So, हमारा रिमाइंडर कितना होँ 0 और हमारा क्याइट 102 So, ऐसे आप मैथ में exercise 5.2 का question number 2 divide and find the क्याइट अपनी बुक और नोट बुक में करेंगे